नमस्ते मैं हूँ सीमा और आज मैं बात करने वाली हूँ आभा मंदल की यानि और आभा मंदल और यह हमारे लाइफ को कैसे प्रभावित करता है अगर यह स्ट्रॉंग होता है तो हम जीवन में काम चुटकियों में हमारा सफल हो जाता है लेकिन इसके बारे में आगे बात करने से पहले I just want to make a quick request please like share and subscribe my channel and share with your friends and family it motivates me we were talking about aura aura को कैसे strong रखे उसको cleanse करे पहले तो हमें जानते हैं और आ क्या होता है और आ से हमारा जीवन में काम बहुत जल्दी हो जाते हैं यह manifest करते हैं हमारी life में चीज़ों को और आपको मालूम होगा कि अगर हम हमारा aura strong नहीं होता तो कैसे हमारा वो life pattern चलता रहता है क्योंकि something is hanging around in the aura और वो वैसे हमें result देता है कि वारी हमने देखा है कोई विक्ति बहुत ही साधरन दिखता है लेकिन जब वो कहीं जाता है तो उसका काम ऐसे हो जाता है उसमें एक अलग आकर्शन होता है एक attraction होता है उसको ज्यादा मेहनत नहीं करने पड़ती है क्यों होता है ऐसा क्योंकि उनकी आभा मंदल से ऐसी vibrations जा रही है कि हमारा काम यूँ हो जाता है हमें कोई effort नहीं करने पड़ते हैं हमें इसको strong करने के लिए क्या करना चाहिए इसको strong करने के लिए हमें बहुत ज्यादा कोशिश करनी चाहिए हम ध्यान रखते हैं अपनी physical body का लेकिन हमारी जो subtle body है यह जो हमारी subtle body हमारे पास है इसका कौन धिहान रखेगा इसके लिए हमारी cleansing की जरूरत है cleansing कैसे करें इसकी हम सबसे easy तरीका है shower ले लो यह कभिए आपको गुस्सा आता है यह आपको irritation होती है उसमें हम जाते हैं और एक थंड़ पानी में नहां के आते हैं तो क्या होता है हमारा aura बिल्कुल clean हो जाता है और aura clean होते ही हम bright हो जाते हैं हमारी physical body तो clean लेकिन हमारा औरा भी ख्लीन हो जाता है हम ब्राइट हो जाते हैं और एम फ्रैश महसूंस करते हैं आपको मालूम यह अगर हम फिजिकल बॉड़ी क्लीन नहीं करेंगे और किसी के पास जाके बैठेंगे आपको तु समझ में नहीं आएगा लेकिन उसको पता पड़ जाएगा कि क्या हालत है ज्यादा बताने की जरूरत ही नहीं इस बारे में तो cleansiness बहुत जरूरी होती है जितना हमें उपर उठना है उतने ही हमें साफ होना पड़ता है mental body में, emotional body में और physical body में आपने देखा होगा कि हमारी दादियां पुराने लोग क्या करते थे वो दीपक लेते थे मंदिर में और आरती करते थे आरती करने के पीछी लॉजिक क्या है हमारा औरा उस अगनी से clear हो जाता है हम अब fire बात तो ले नहीं सकते है हम अगनी से नहा तो सकते नहीं लेकिन जब हम आरती करते हैं तो हमारा aura clean हो जाता है, एक particular process होता है, जिसमें हमारी दिश्टी दोश दूर होता है, यह बहुत powerful है, पुराने लोग करते थे, लेकिन आज हम भूलते जा रहे हैं, इसको हमें करते रहना चाहिए, दूसरा तरीका, यह fresh air, fresh breeze है, इसमें मैं थोड़ी देर के लिए खड़ी हो जाओं, जिस velocity में यह wind blow करती है, वो मेरे aura को cleanse करेगी, मुझे एक अच्छी feeling लेके आएगी, और मैं strong हो जाओंगे, आप करके देखिए, आपको महसूस होगा, यह जितनी भी चारो तरफ हावा बह रही है, इसकी थोड़ी सी भी velocity सही होगी, तो हम अच्छा महसूस करेंगे एक और चीज़ आपने देखी, शादियों में, मारवड़ी शादियों में तो होता ही है, कि एक नीम की छड़ी लेते हैं, और नीम की छड़ी से हम जब लड़का जाता है वहाँ पे, तो वो तोरन मारता है, नीम की छड़ी का क्या उपयोग है? नीम की छड़ी से हम negativity दूर और नीम की छड़ी से भूत्बरेत लोग उतारते हैं गाओं में. नीम में वो ताकत है, नीम हमारी और को क्लीन कर देता है, हमारे आभामंडिल को साफ कर देता है. और कि बाढ़ बाढ़ीünden हमारा अंदर वाला शरीर भी क्या खाते हैं उसका भी फरक पड़ता है, कि हम क्या खा रहे हैं, इंटरनल हेल्फ भी हमारे भार की चीजों को फरक करती है, अगर हम बेमार हैं, अगर हमें बुखार है, हम week हैं, तो हमारा और आभा मंदल भी week हो जाएगा, इसलिए क्या हम अंदर खाते हैं और क्या हम बाहर इस तरह की लाइफ जीते हैं, वो जरूरी है, और जब हम नहा के बाहर निकलते हैं, तो बहुत रिफ्रेश हो जाते हैं, आभा हमारा आभा मनी खिल जाता है. तो यह कुछ तरीके हैं, जो हमें अपने लाइफ में लेके आने चाहिए हैं, अपने और और को चलेंस करने के लिए. क्योंकि जब हम इसको क्लीन करेंगे, तो जो हमारे पुराने पैटन्स हैं, लाइफ में रिपीट होते जा रहे हैं, वो रिपीट नहीं होगे, क्योंकि something is hanging around in our aura, and we are not getting good results. तो मैं आशा करती हूँ, आपको समझ आया होगा कि aura cleanse करना कितना जरूरी है, और यह बहुत ही simple tips थे, अगर हम इसको follow करते हैं, तो हमारा aura साफ हो जाता है, हम जो भी चाहें manifest कर देते हैं, हमारा aura देखके तो लोग past की चीज़े बता देते हैं, present बता देते हैं, future अगर करता है, क्योंकि हम अपने कर्मों को बदलते रहते हैं, aura हमारा जैसे अच्छा होगा, हमारी future, अपने आप अच्छी हो जाएगी, so I think now you understand, कि aura, आभा मंदल, strong होना, bright होना, clear होना, कितना जरूरी है, आप ध्यान रखिए अपने aura को, और देखिए आपकी life में कितनी जल्द इसी चीज़े manifest होती है, रेकी भी एक तरीका है, जब हम ध्यान करते हैं, साधना करते हैं, तो हमारा aura अपने अप strong हो जाता है, और यतो aura meter से check करेंगे, तो आपको लगेगा आपका aura काफी दूर तक फैल गया है, thank you, you were listening to me, I like you like this talk, bye-bye. झाल